आज मैं dadi nani ke gharelu nuskhe आपके साथ शेयर करने वाली हूँ। नंबर वन, अगर चाय कपड़े या बिस्तर पर गिर जाए तो तुरंत उस जगह पर पाउडर डाल दें। ऐसा करने से कपड़ों पर चाय का दाग छूट जाएगा और कपड़ा एकदम साफ हो जाएगा। नंबर दो, किसी भी कपड़े पर इंक का दाग लग जाए तो उस कपड़े पर कोई भी टूथपेस्ट लगाकर चार पाँच घंटे छोड़ दें। उसके बाद डिटर्जेंट पाउडर डाल धुल लें, कपड़े पर दाग गायब हो जाएगा और कपड़ा एकदम साफ हो जाएगा। नंबर तीन, सिल्क की साड़ी या सूट को डिटर्जेंट पाउडर की जगह आप शैम्पू से धोएं तो कपड़े की चमक बरकरार रहेगी और कपड़ा खराब नहीं होगा। नंबर फोर, स्टील की बोतल में चाय या दूध रखने की वजह से कुछ दिनों बाद उसमें से बदबू आने लगती है। बोतल को साफ करने के लिए इसमें एक चम्मच बेकिंग सोडा और नींबू का रस डाल दें और एक कप गर्म पानी डालकर अच्छे से हिलाकर तीस मिनट के लिए छोड़ दें। फिर उसे पानी से साफ कर लें। ऐसा करने से बोतल में आने वाली बदबू दूर हो जाएगी और बोतल एकदम साफ हो जाएगा। नंबर फाइव, कंबल धोते समय उसमें एक चम्मच ग्लिसरीन मिलाने से कंबल मुलायम और चमकदार हो जाता है। नंबर सिक्स, लाल या काले रंग के कपड़े का रंग पक्का करने के लिए पानी में एक चम्मच नमक डालकर बीस मिनट तक कपड़े भिगो दें। इससे कपड़े धुलने पर कलर नहीं निकलेगा और कपड़े की चमक हमेशा के लिए बरकरार रहेगी। नंबर सेवन, कपड़ों का कलर फेड हो गया है तो धोते समय उसमें एक चम्मच विनेगर डाल दें, कपड़े की चमक वापस आ जाएगी। नंबर एट, अगर आपके कपड़े में पान का दाग या रंग लग जाए तो उस कपड़े को खट्टी दही या मट्ठे में भिगो दीजिए। कुछ देर बाद दाग लगे स्थान को हल्के हल्के हाथों से रगड़िए। ऐसा करने से धीरे धीरे दाग हल्का होने लगेगा। एक दो बार इस विधि के प्रयोग से दाग मिटने लगेगा। नंबर नाइन, जो बर्तन जल गया है उसमें एक चम्मच बेकिंग सोडा, दो चम्मच नींबू का रस और दो कप गर्म पानी डालें। अब स्टील के स्क्रबर से बर्तन को रगड़कर साफ कर दें। इस तरीके से जला हुआ बर्तन बिल्कुल साफ हो जाएगा। नंबर टेन, यदि आप एक कच्चा नींबू लेकर उसे जले हुए बर्तन पर रगड़ेंगे, फिर बर्तन में गर्म पानी डालकर ब्रश से घिस देंगे तो जला हुआ बर्तन बिल्कुल साफ हो जाएगा। तो फ्रेंड्स, अगर ये टिप्स आपको पसंद आया हो तो मेरे वीडियो को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा और बेल आइकन को भी प्रेस करिएगा ताकि मेरी वीडियो की हर एक नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले और आप हमें इसी तरह से सपोर्ट करते रहें। तो मिलते हैं फिर अगली वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and take care.